अच्छा देखिए क्वेश्चन थ्री फोर तक हो गया हमारा। फाइव इसमें एक ऐसा क्वेश्चन है जो मैंने क्लास में आपको कराया था एक क्वेश्चन, किसमें बोल दूं, बिल्डिंग ब्लॉक में, बिल्डिंग ब्लॉक मॉडल जब पढ़ाए थे तब कराया था परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन चैप्टर में। उसमें एक इंस्टीट्यूट था लर्निंग होराइजन करके ऐसा, जिसका पूरा इनकम स्टेटमेंट बनाए थे और गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट से कंपेयर करवाया था उसको। गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट था बट प्राइवेट से कंपेयर कराया था, लर्निंग होराइजन नॉलेज बेस वाला क्वेश्चन। उससे जुड़ा हुआ कुछ है यहाँ पे, कोचिंग सेंटर को लेके बना दिया। ठीक है, क्लास में ऐसा एक सम करा हुआ है बट उससे जुड़ा हुआ कुछ है, बट कोचिंग सेंटर को लेके बना दिया है। हम लोग जो पढ़े थे उसमें बिल्डिंग ब्लॉक का बहुत सारा कंपैरिजन था, इसमें क्या ना फ्री छोड़ दिया क्वेश्चन में, बोल दिया बस कि analyse Spices performance for the year. तो परफॉर्मेंस अब किस मॉडल से कुछ नहीं बोला, तो जो जो मैट्रिक्स आपको दिख रहा है उसके हिसाब से। तो इसमें तीन मैट्रिक बनाया, एक रेवेन्यू का, एक ऑपरेटिंग प्रॉफिट का और तीसरा स्टूडेंट सेटिस्फैक्शन का। तो ये तीनों मैट्रिक क्वेश्चन में दिए हुए हैं। अगर आप देखेंगे तो एक रेवेन्यू वाला दिया हुआ है, ग्रॉस फीस जिसको आप बोल सकते हो, टोटल रेवेन्यू में भी ले सकते हो उसको, ओके। और रेवेन्यू में और भी लिंक्ड जो जो निकलेंगे वो सब आपको लेना पड़ेगा। फिर ऑपरेटिंग प्रॉफिट आपको दिखा रहा है अलग से, उसका भी परफॉर्मेंस आप चेक कर सकते हैं, और एक स्टूडेंट सेटिस्फैक्शन रेट को भी आप चेक कर सकते हैं। वो क्वेश्चन में दिया हुआ रेटिंग। तो ये just can read and check, बहुत इजी सा क्वेश्चन है। जस्ट ट्रिक ये था कि क्या क्या मैट्रिक पे मैं लिखूंगा आंसर। तो इसमें तीन लिखा हुआ, आपको कोई चौथा लिखना है तो क्लिक करे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे इसमें तीन में एक और है student hiring rate, student hiring rate को रेवेन्यू में डाल दिया, एस एच आर रेट देखो आप यहाँ पे एवरेज एस एच आर, आप चाहो तो एस एच आर को लेके एक अलग हेडिंग भी बना सकते हो। जरूरी नहीं कि सब तीन हेडिंग में निपटाना है, क्योंकि यहाँ पे कोई डिफाइंड नहीं कि कितना हेडिंग होगा। तो आपको तीन के बाद और कोई दो हेडिंग लगे तो आप वो भी लिख सकते हो। फिर क्वेश्चन नंबर सिक्स एक क्वेश्चन है सब कॉन्ट्रैक्टिंग का, थोड़ा सा इसमें प्रैक्टिकल है सब कॉन्ट्रैक्टिंग चैप्टर का, वही आउटसोर्सिंग बोल सकते हैं आप उसको, ओके। और उसके बाद फिर गेन शेयरिंग अरेंजमेंट का बात हो रहा है इसमें। गेन शेयरिंग आपको क्वेश्चन वन में पढ़ाया था मैंने, तो उससे जुड़ा हुआ यहाँ पर आपको गेन शेयरिंग का भी कुछ बात लिखना है कि उसका फायदा क्या है, उसका नुकसान क्या है, ये सब आपको बताया जाएगा, गेन शेयरिंग अरेंजमेंट, ओके। तो ये भी कर करा जा सकता है, इजी क्वेश्चन है। सात नंबर क्वेश्चन आपका कस्टमर प्रॉफिटेबिलिटी को लेकर है, जो आप लोग बहुत आराम से निकाल लेते हैं, जिसमें बड़ा बड़ा रिकमेंडेशन लिखना होता है, याद है क्या, हर कस्टमर में नॉन प्रॉफिटेबल कस्टमर को कैसे प्रॉफिटेबल लेवल पे लाया जाए। और एक नया चीज घुसा दिया इसमें, three fundamental aspects of CRM. ये सप्लाई चेन मैनेजमेंट का एक पार्ट होता है, बट इसके बारे में कहीं कोई नोट्स ही नहीं है। इस RTP का खासियत यही है, ऐसा दो चार तो चीज डाल दिया जिसका कहीं इंस्टीट्यूट मैट में कोई जिक्र भी नहीं है। तो थ्री फंडामेंटल एस्पेक्ट्स हम लोग यहाँ से सीखे पहली बार। वो एक होता है ऑपरेशनल, दूसरा होता है एनालिटिकल और तीसरा होता है कोलैबोरेशनल। देखिए कोलैबोरेटिव, ये तीन नया चीज आ गया, ऑपरेटिव, एनालिटिकल और collaborative. Operative CRM, analytical CRM, collaborative CRM. Operative CRM मतलब सीआरएम माने एक सॉफ्टवेयर जो कस्टमर के बारे में सारा रिकॉर्ड रखता है, ऐसा सोचो, एक ऐसा डेटाबेस जो कस्टमर का सारा रिकॉर्ड रखता है, उसके बहुत सारे रिपोर्ट्स निकलते हैं। ऑपरेटिव सीआरएम मतलब डे टू डे ट्रांजैक्शंस का रिपोर्ट निकलेगा उसमें, ठीक है, कि कस्टमर्स के कितना सेल हुआ, क्या वो बुकिंग किया, कितना ऑर्डर्स दिया, ये सब डे टू डे रिपोर्ट आएगा। इंडिविजुअल ट्रांजैक्शंस जो ऑपरेशनल टीम के पास होता है। फिर एनालिटिकल सीआरएम क्या करता है, ऑपरेशनल वाला से डेटा लेता है और उस पे एनालिसिस करता है कि कौन सा कस्टमर प्रॉफिटेबल है, किससे और ज्यादा प्रॉफिट कमाया जा सकता है, ओके, किसके साथ कैसा रिलेशनशिप मेंटेन करना चाहिए, किसको क्या, वो ऑपरेशंस को फिर हेल्प करेगा कि तुम इस कस्टमर सेगमेंट से ऐसे बात करो, ये पॉलिसीज बनाने में हेल्प करेगा। कोलैबोरेटिव सीआरएम क्या हुआ, फिर एनालिटिकल से जो डेटा निकला उसको लेके आप डिफरेंट फंक्शंस के पास जा सकते हो, जैसे कि डिजाइन टीम के पास जा सकते हो, देखो ऐसा मेरा एनालिटिक्स बोल रहा है, तो डिजाइन टीम से हम लोग बात करते हैं और ये वाला चीज को ऐसे सॉल्व करवा देते हैं, ठीक है। तो this is collaborative CRM, ensures that information about customer must flow throughout the supply chain in all associated department so that ultimate customer satisfaction achieve किया जा सके। एनालिटिकल क्या करेगा, analyzes the data created on operational side of CRM. Regular data is operational, regular से ऊपर उठोगे तो एनालिटिकल, रेगुलर का डेटा से अगर कुछ एनालिसिस कर रहे हो, कुछ फाइंडिंग्स ला रहे हो, कस्टमर प्रॉफिटेबिलिटी जैसे निकाल रहे हो आप, या फिर कस्टमर बिहेवियर समझने का कोशिश कर रहे हो, तो analytical CRM. And last is collaborative CRM, which is what it is, whereby analytical से जो रिपोर्ट्स निकला उसको आप डिफरेंट डिपार्टमेंट से डिस्कस करो कि ओवरऑल कस्टमर सेटिस्फेक्शन कैसे बढ़ाया जाए। तो कभी सर्विस डिपार्टमेंट से बात करोगे जाके, कभी डिजाइन टीम से बात करोगे, कभी प्रोडक्शन टीम से बात करोगे, कभी डिलीवरी पार्टनर से बात करोगे, डिफरेंट डिपार्टमेंट से इंटरेक्ट करोगे। तो एकदम नया चीज था ये, इसके बारे में हमारे पास कोई नॉलेज नहीं था। मैं तो सजेस्ट करूंगा कि आप ये ये वाला इंफॉर्मेशन है ना, जाके सप्लाई चेन मैनेजमेंट चैप्टर में कहीं लिख लीजिएगा, जिसे या आप कोई समरी नोट्स बना रहे तो उसमें इंटीग्रेट कर लेना इसको, छूट जाएगा नहीं तो। अच्छा, नेक्स्ट आ रहा है देखिए क्वेश्चन एट, ये जेआईटी का क्वेश्चन है। इसमें भी फिर एक नया कॉन्सेप्ट डाला जेआईटी का कॉन्सेप्ट, एक तख्त टाइम, टी ए क्यू टी। इसके बारे में भी अपना इंस्टीट्यूट मैट में अभी तक कहीं कोई जिक्र नहीं था। जेआईटी इतना वाइड है कि अगर हम लोग नेट पे पढ़ने जाए जेआईटी के बारे में तो बहुत कुछ है, सब कुछ हम लोग अभी भी नहीं पढ़े, ठीक है। तो बस क्या हो रहा है ना, इंस्टीट्यूट मुझे लग रहा है कि बस वो एक आग लेके रखा है कि बस नया नया क्वेश्चन डालना है, तो नया क्वेश्चन कहीं से भी मिल रहा है तो डाल दे रहे हैं। अब जहां पे मिल रहा है, जिस एग्जाम का मिल रहा है उसका सिलेबस में सब कुछ होगा, तो वो एनालाइज नहीं कर रहे कि वो सब हमारे कंटेंट में था कि नहीं था, वो बस क्वेश्चन उठा के नया दिखा तो डाल दिया, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है देखिए, ट्रेडिशनल सिस्टम में एक रफ आइडिया लगाइए कि ये सब चीज में टाइम लग रहा है, ये डेटा टाइम का है, मिनट्स में दिया हुआ है। टोटल टाइम कितना हुआ जोड़िए तो आठ चार बारह दो चौदह और छः बीस, दो सौ। और यहाँ पे क्या हो रहा है, तीन दो पाँच एक छः और चार सौ। तो जेआईटी सिस्टम आने से बोल रहे हैं कि ट्रेडिशनल टाइम हर चीज का कम होके सौ हो जाएगा, दो सौ का सौ। फर्दर आपको बोल रहा है कंपनी में हम लोग सिंगल पीस फ्लो अप्लाई करेंगे। सिंगल पीस फ्लो आपको जेआईटी में एक पढ़ाया था मैंने, सेल्यूलर मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम, कि एक छोटा सा यू शेप का मशीनरी डिजाइन बनाया जाएगा, लेआउट बनाया जाएगा, जिसमें आपका इनपुट से आउटपुट एक ही आदमी हैंडल कर सके, ठीक है। तो यहां पर बोल रहा है PM2W received an order which is due to manufacture and delivered for 10 such motors. Total available time to produce what customer demand is 480 minutes. 480 minutes में 10 ऑर्डर मीट करना है, तो एक ऑर्डर को कितना देर में बनाना है? 48. But of which it normal uh, practice that 30 minutes will be spent in shutdown and cleaning. तो टाइम अवेलेबल कितना हुआ? 450. प्रोडक्टिव टाइम अवेलेबल कितना हुआ? 450. देखिए मैं पूरा सेंटेंस नहीं पढ़ रहा, मैं आपको ग्लांस में समझा रहा हूं। आपको एक बार तो रीडिंग देना ही है ना, 100% मेरे साथ नहीं हो रहा है, आप फिर एक बार नजर डाल लीजिए, मेरे से नया चीज देख लीजिए, फिर आप अपने आप रीड कर लीजिएगा। तो 480 यहाँ पे दिया हुआ है, ओके।
थर्टी मिनट्स खराब होगा, फोर फिफ्टी मिनट्स टाइम और उसमें दस मोटर बनाना है तो एक मोटर को कितना देर में बनाना है? पैंतालीस मिनट, मतलब पैंतालीस मिनट में काम निपटाना होगा। ओके, अगर ये टारगेट मीट करना है तो इसी को बोलते हैं साइकिल टाइम, इसी को बोलते हैं तख्त टाइम, टी ए क्यू टी। तो जापानीज लोग ये टारगेट जो कस्टमर का डिमांड आता है और हमारे पास जो समय है उसमें काम करके दिखाना ही दिखाना, इस टारगेट को मीट करने के लिए सारा ऑप्टिमाइजेशन करने लग जाता है। जो काम दो सौ मिनट में हो रहा था वो अभी एस्टिमेट होके सौ में हो रहा है, बट आपका टारगेट क्या है? पैंतालीस। तो टारगेट प्रोडक्शन मीट होगा, करना है पैंतालीस में ऑर्डर मीट करने के लिए, आपके पास जो समय है वो है सौ का। सिंगल पीस फ्लो सिस्टम चल रहा है तो एक बार में एक ही आएगा, समझ गए? तो क्या होगा यहाँ पे, एफिशिएंसी आपकी जो डिजायर्ड है उतनी नहीं है। तो आपको हेजुनका करके एक कॉन्सेप्ट समझाया था मैंने, हेजुनका करना होगा। हेजुनका मतलब पहले से कुछ बनाते रहना है जिससे कि जरूरत पड़ने पर डिमांड हमेशा फुलफिल किया जा सके। डिमांड एस्टिमेट करके पहले से कुछ बनाते रहना है, या फिर फर्दर ऑप्टिमाइज करो, ये सौ को और कम करो, ठीक है। तो क्वेश्चन पूछ रहा है explain just in time, explain just in time. तो जस्ट इन टाइम का पूरा मीनिंग समझाओगे। Calculate the takt time, T A K T लिख दिया, कोई क्यू टी लिख देता है, एंड इंटरप्रेट द रिजल्ट और advise whether company should shift to J I T. तो एक नया कॉन्सेप्ट आया यहाँ पे तख्त टाइम का, जो पहले नहीं पढ़ा था। मैं रेकमेंड करूंगा कि इस क्वेश्चन को करने के पहले सिंगल पीस फ्लो सिस्टम एक बार आप पढ़ लें। इसका एक वीडियो मैंने अगेन अपने अभी यूट्यूब में डाला हुआ है, आप भी उसको भी देख सकते हैं, सेलुलर मैन्युफैक्चरिंग बोलकर, ठीक है। तो सेलुलर मैन्युफैक्चरिंग का वीडियो आप सर्च कर लें और पहले उसको देख लें, सुन लें वापस, जो आपको अभी लेटेस्ट बैच में मैंने पढ़ाया अभी है, तो आप वो लेटेस्ट बैच वाला वो वीडियो को एक बार वापस देख लेंगे और फिर इसको सुनेंगे ना, तो आपको तख्त टाइम और ये हेजुन का एक नाम बोला ना मैंने, हेजुन का, वो भी समझ में आएगा। तो पहले जस्ट इन टाइम को डिस्क्राइब करना है पूरा, उसका प्रीरिक्विजिट क्या है, प्रोडक्शन फैसिलिटी बनाना है अगर तो प्रोक्योरमेंट फैसिलिटी भी रखना पड़ेगा, दोनों इंटीग्रेटेड होता है, integrated with vendor, multitasking employee होना चाहिए, जितना छोटा मैं बताया हुआ है, ठीक है। फिर तक टाइम आ गया, देखो तक टाइम यहाँ पे कितना होगा, पैंतालीस मिनट, एकदम सिंपल में समझा दिया मैंने, which is basically the time that you will allow for production to meet the customer demand. Okay, और अगर ये टाइम आपका अभी एक्चुअल में नहीं है तो हेजुनका can be applied in order to reduce variation between takt times over production. Okay, हेजुनका अप्लाई करने का तरीका है जिससे कि आप डिमांड एक साथ, जैसे पहले क्या होता था, बैच सिस्टम में बनाते थे, एक प्रोडक्ट का एक हजार बनेगा फिर दूसरा प्रोडक्ट का एक हजार बनेगा, तो ऐसे करने से तो दूसरा प्रोडक्ट का तो वेटिंग पीरियड बहुत बढ़ जाएगा। तो ऐसा नहीं कर सकते क्या पहला का सौ बनाए फिर दूसरा का सौ बना ले, फिर तीसरा का सौ बना ले, फिर चौथा का सौ बना ले। आपको हजार का ही बैच साइज चाहिए ना, तो दस प्रोडक्ट बनाइए ना सौ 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 करके। अब आप बोलेंगे सबका प्रोसेस अलग अलग है, तो ठीक है, सारा कॉमन प्रोसेस को इंटीग्रेट करिए। ऐसा कोई मशीनरी बनाइए, जो कटिंग मशीनरी है तो दस प्रोडक्ट का कटिंग एक साथ ही कर दे बैच में। ऐसा कुछ समझा पा रहा हूं मैं? आप अगर एक साथ हजार बनाएंगे, फिर हजार बनाएंगे, फिर हजार बनाएंगे, तो चार नंबर प्रोडक्ट का कितना वेटिंग टाइम होगा सोचो। हजार हजार मिनिमम बैच साइज है तो, तो क्या बोला है जो उनका, सबको छोटा छोटा क्वांटिटी में बनाओ, पहला का सौ, दूसरा का सौ, तीसरा का सौ करके पहला हजार में दसों प्रोडक्ट को ले लो। अब बोलेंगे आप दसों प्रोडक्ट बनाने में दिक्कत है मेरे को सौ सौ करके, हजार हो गया तो क्या हुआ, बट दसों का अलग अलग रिक्वायरमेंट है। तो आपको ये स्टडी करना होगा हर प्रोडक्ट में प्रोसेस क्या क्या है, तो कॉमन प्रोसेस को इंटीग्रेट करिए ना, जिससे कि एक प्रोसेस में उसको उसका बैच साइज भी मिल जाए और उसका वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट भी बन जाए। यही है जो उनका था, इसको ही बोलते हैं शेड्यूलिंग करना प्रॉपर, जिससे कि मशीन भी ऑप्टिमाइज हो पाए और वैरायटीज भी बन पाए, वेटिंग टाइम कम हो जाए, कस्टमर डिमांड कहीं खाली ना जाए। टोयोटा इसको अप्लाई करता है आज भी अलग अलग मॉडल्स बनाने के लिए। तो कॉमन प्रोसेस को इंटीग्रेट करेंगे, उसी को ही बोलते हैं सिंगल पीस फ्लो सिस्टम। तो customer demand is ten units, to calculate the takt time, the takt time would be 45 minutes. This means that process must be set up to produce one unit for every 45 minutes throughout the time available. As order volume increases or decreases, takt time may be adjusted so that production and demand are synchronized. अब जैसे जैसे प्रोडक्शन डिमांड या सॉरी प्रोडक्ट का डिमांड आपका बढ़ रहा है घट रहा है, तो तक टाइम अकॉर्डिंगली आप चेंज भी कर पाओ, ये आपके हाथ में होना चाहिए। ऐसा डिजाइनिंग आपको करना है। फिर advising on shifting to JIT, क्या ट्रेडिशनल से जेआईटी में जा रहे तो कुछ फायदा दिख रहा है क्या आपको? टाइम तो रिड्यूस हो ही रहा है, आधा हो रहा है, तो ऑब्वियसली आपका एफिशिएंसी जो हो रहा है वो पहले जितना था उससे डबल हो जा रहा है, तो जाना तो चाहिए। यही एडवाइस है। देखिए यहाँ पर यही बता रहे हैं कि पहले 200 मिनट में काम होता था और अभी 100 मिनट में काम हो रहा है। अच्छा, आउट ऑफ ऑल these एक चीज ध्यान दो, जेआईटी बोलता है जितना टाइम है ना उसमें से वैल्यू एडेड टाइम खाली प्रोसेसिंग टाइम होता है मेरा।
ओके, तो there is something called as JIT में साइकिल एफिशिएंसी। साइकिल एफिशिएंसी आपको क्लास में भी कराया हुआ है, इसका सम एक तो क्लास में होता है। तो प्रोसेस टाइम आपका 60 मिनट का ही है, बट आप ले रहे हो उसके जगह ये सब काम करते हुए जा रहे हो तो 200 मिनट, तो 60 मिनट का काम हो रहा है 200 मिनट में, तो साइकिल एफिशिएंसी कितनी है, 30%। और अभी क्या हो रहा है, प्रोसेसिंग टाइम हो गया 40 और काम कर रहे हो पूरा 100 मिनट में, तो एफिशिएंसी बढ़ गई ना, तो जेआईटी तो एडवाइजेबल है ही। एफिशिएंसी इंक्रीज हुआ इसलिए जेआईटी एडवाइजेबल है। देखिए शॉर्ट में दिखा दे रहा हूँ, process cycle efficiency has been increase from 30 to 40%, therefore it is advantageous to shift to JIT। मतलब बस क्लासिफाई करना है कि इसमें ये तीन नॉन वैल्यू एडिंग है और ये प्रोसेसिंग टाइम वैल्यू एडिंग है। देखो ये वीडियो को अगर आप ठीक से एक बार देख लो तो उसके बाद पढ़ोगे तो ज्यादा जल्दी इफेक्टिव समझ में आएगा। ओके, क्वेश्चन 9 में नहीं करा रहा क्योंकि ये थ्योरी ऑफ कांस्टेंट चैप्टर में हम लोग अब सेम सम कर चुके हैं, और क्वेश्चन नंबर 10 स्टैंडर्ड कॉस्टिंग में सेम सम कर चुके हैं। ये डीजेबी बुक में भी डाला हुआ है, ये पुराना क्वेश्चन है, ठीक है, स्टैंडर्ड कॉस्टिंग में भी हम लोग ये कर चुके हैं। अच्छा देखिए ये मेरा जो शीट मैंने लिया ना, इसमें आपका हर जगह ये आईसीआई मैट लिखा हुआ आ गया, तो इससे कंफ्यूज मत हो जाएगा, ये आईसीआई मैट में नहीं है, ये प्रिंटिंग एरर हो गया। ये मेरा शीट वर्किंग शीट है जो हम लोग डीजेबी बुक में बाद में डाल देंगे। अभी आपका डीजेबी बुक में तो नहीं डाला, बट बाद में डीजेबी बुक में डाल देंगे। तो इसलिए ये Z प्लस वाला आईसीआई मैट में है, 9 नंबर है, 10 नंबर है आईसीआई मैट में, और बाकी कोई भी सेम क्वेश्चन आईसीआई मैट में नहीं है। तो ये आईसीआई मैट आप काट दीजिएगा, कंफ्यूज नहीं हो जाए, आपको लगेगा कि RTP का क्वेश्चन क्या आईसीआई मैट में भी था। तो एक बार फिर से बोल दूं, एक बार गो थ्रू करो मेरे साथ, आ जाओ RTP को। ये ये आईसीआई मैट में रखा जा सकता है क्योंकि gain sharing arrangement Chiang international से रिलेट कर सकते हो। एक एग्जांपल था आईसीआई मैट में, चियांग इंटरनेशनल एयरपोर्ट से रिलेट कर सकते हो, तो इसको आईसीआई मैट में रखा जा सकता है। दूसरा ये फ्रेश बाजार वाला आईसीआई मैट में नहीं था, एकदम नया कॉन्सेप्ट आया आपके सामने, ठीक है। फिर क्वेश्चन नंबर 3 गोल्ड स्टार वाला एक नया क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 3 गोल्ड स्टार वाला एक नया क्वेश्चन है।
फाइव एस को लेकर, ये भी आईसीएआई मैट में नहीं था। क्वेश्चन फोर वाला भी एक नया क्वेश्चन है बैलेंस स्कोर कार्ड को लेकर, बट इस तरह का गोल एनालिसिस हमने पहले किया है और भी डिटेल्ड वाला किया। हम लोग जो किए थे उसमें तो सॉर्टिंग भी नहीं किया हुआ था किस पर्सपेक्टिव में किया जाएगा, तो ये तो बहुत इजी क्वेश्चन था एक तरह से। और फिर आपका क्वेश्चन फाइव, मैंने ये कोचिंग इंस्टीट्यूट का कुछ भी नहीं पढ़ाया आपको क्योंकि ये एकदम सिंपल है। हम लोग जो किए थे क्लास में ये भी आईसीएआई मैट में नहीं है, बट आईसीएआई मैट में जो क्वेश्चन था वो बिल्डिंग ब्लॉक मॉडल से जुड़ा हुआ था, लर्निंग होराइजन और नॉलेज बेस वाला एक क्वेश्चन था जिसमें बहुत ज्यादा डिटेल में हमने पूरा इनकम स्टेटमेंट उनका बना के उनका परफॉर्मेंस एनालिसिस किया था। यहाँ पर कुछ डिटेलमेंट नहीं है, यहाँ पर तीन पैरामीटर में परफॉर्मेंस एनालाइज किया हुआ है, एक रेवेन्यू, दूसरा ऑपरेटिंग प्रॉफिट, तीसरा student satisfaction rate SSR. Student hiring rate को लेके आप चौथा भी लिख सकते हो, बट इन्होंने स्टूडेंट हायरिंग रेट को रेवेन्यू में इन्वॉल्व कर लिया है, कैपिटल एम्प्लॉयड को भी रेवेन्यू से लिंक कर लिया, रेवेन्यू और प्रॉफिट से लिंक कर लिया, कैपिटल एम्प्लॉयड आप प्रॉफिट से लिंक कर सकते हो। मतलब जरूरी नहीं है कि आपको ये तीन में ही रहना है, आप चौथा पांचवा भी बना सकते हो, बट इसका परफॉर्मेंस एनालिसिस करना था, कोई मॉडल नहीं था, तो जस्ट आपको बताना था कि ये सब जो यहाँ पे हो रहा है ये कैसा हो रहा है। तो गोल आप देख सकते हो ना, last year student satisfaction rate 9.5 था, अभी 8 है, तो परफॉर्मेंस अच्छा नहीं हो रहा है। रेवेन्यू लास्ट ईयर 117 से बड़ा है और ऑपरेटिंग प्रॉफिट आपका घटा है। तो आपको क्वेश्चन पढ़ने से समझ में आएगा कि इसका कारण क्या है, जो जो रीजंस आपको मिला वो आपको अपने आंसर में पुटअप करना है। स्टूडेंट सेटिस्फैक्शन रेट घट रहा है तो ये फ्यूचर के लिए डेट्रीमेंटल है। Okay, moreover decision और to defer the remedial program is likely to have a detrimental impact on the future performance. Next question six, ये आईसीएआई मैट का नहीं है, ये क्वेश्चन मैंने अभी आपको नहीं कराया, बट मैं इसका वीडियोस यूट्यूब में डालने वाला हूं। जो एक दो क्वेश्चन मैंने अभी आपके साथ नहीं किया उसका वीडियोस वेरी रिसेंटली यूट्यूब में आएगा, तो आप प्लस अपना एसजीसी चैनल को फॉलो करिएगा, उसमें आपको मिल जाएगा। ओके, और क्वेश्चन नंबर सेवन मैंने आपको बताया नहीं, जस्ट उसका नया चीज बता दिया, सीआरएम। और फर्स्ट पार्ट बहुत इजी है, सीपीए, ये भी आईसीएआई मैट में नहीं है, आईसीएआई मैट टाइपो है यहाँ पर, सब में लिख दिया गया वो। ओके, और नेक्स्ट आठ नंबर जेआईटी वाला तख्त टाइम वाला तो आईसीएआई मैट में है ही नहीं। ओके, तो फिर भी तख्त टाइम सीख लिया तो हो गया। इसमें रेफरेंस लिख के रखिएगा, सेलुलर मैन्युफैक्चरिंग का वीडियो आपको देख लेना है। और फिर नाइन नंबर में जेड प्लस वाला सम क्लास में किया हुआ है, स्टैंडर्ड कॉस्टिंग में नहीं था, ये थ्योरी ऑफ कांस्टेंट चैप्टर में किया हुआ है, ये आईसीएआई मैट में है नाइन नंबर। और टेन नंबर आपका स्टैंडर्ड कॉस्टिंग में है।
ओके, ये सेम सम मैंने क्लास में कराया अभी आपको। So that's all in this session. Okay, so with this I have completed your entire DJB also with RTP का भी तड़का। सो जस्ट एक्सपेक्टेड क्या है, मेरा कहना खाली ये है दोस्तों कि ऐसा नहीं कि अब नेक्स्ट सीधा सेल्फ स्टडी का पीरियड आएगा तभी हम कॉस्ट पढ़ेंगे। एक बार आपको क्या तो क्लास का पूरा मैथ सॉल्व करके रख देना है, जितना हो सके उतना करो, हर चैप्टर को ब्रशअप करके रख देना है, और या फिर एक बार डीजेबी बुक सॉल्व करके रख देना है। कुछ ऐसा करना है जिससे कि सेल्फ स्टडी के समय प्रेशर कम पड़े, क्योंकि बाकी सब्जेक्ट्स भी रहेंगे उस समय, तो सब्जेक्ट का उतना इंपॉर्टेंस नहीं रहेगा जितना इंपॉर्टेंस आपने अभी क्लास करते वक्त इस सब्जेक्ट को दिया। ठीक है, तो स्ट्रेटजी यही रहेगी कि आप सेल्फ स्टडी के समय क्या करने वाले हो मैं आपको बता दे रहा हूं। आप सर का नोट्स को अच्छे से पहले गो थ्रू करोगे, जो कॉन्सेप्ट एंड प्रैक्टिस मैट में सम्स कराया गया उस सबको सॉल्व नहीं करना है, उन सब में आपने मार्किंग किया हुआ है कि कहां पे क्या ट्रिक है, वो ट्रिक को खाली कैचअप करना है कि ये क्वेश्चन था, क्वेश्चन देखो, कुछ याद आता है कि ऐसा क्वेश्चन में क्या क्या था, ट्रिक क्या था, वो ट्रिक को खाली देखो, trick area, question and its trick, question and its trick, question and its trick. और सर का नोट्स जितना उसको याद कर लो, नोट्स याद होगा तभी काम होगा, जो बुक में भी नोट्स था या जो कॉपी में लिखा हुआ था। स्टेप्स बता दे रहा हूं, कॉपी में लिखा हुआ नोट्स, बुक में लिखा हुआ नोट्स, इसको अच्छे से क्या करेंगे, याद कर लेंगे। और फिर सर का मैट, कॉन्सेप्ट एंड प्रैक्टिस वाला मैट जो मिला, उस कॉन्सेप्ट एंड प्रैक्टिस मैट का खाली क्वेश्चन और ट्रिक, क्वेश्चन और ट्रिक, व्हाट्स न्यू, क्वेश्चन और व्हाट्स न्यू, क्वेश्चन और व्हाट्स न्यू, सॉल्व नहीं करना, बहुत समय चला जाएगा। फिर सबका जब रिव्यू हो गया, रिव्यू हो गया सारा ट्रिक, ट्रिक कोशिश करके मेमोराइज करो, देखना कि क्वेश्चन देखते हो ट्रिक याद आता है क्या, ये क्वेश्चन इसमें तो ये ट्रिक था, ये क्वेश्चन इसमें तो ये ट्रिक था, क्वेश्चन का ट्रिक याद आना चाहिए। और फिर क्या करोगे, डीजेबी बुक को पूरा सॉल्व करोगे। अब सॉल्व करने के लिए बुक में सॉल्व कर रहे थे, मान लीजिए बुक तो मेरे साथ आप सॉल्व करते करते गंदा कर दिए, तो मेरा रिकमेंडेशन ये है कि बुक तो आज तक का अपडेटेड था ना, आपका जब भी एग्जाम होगा उसके टर्म के लिए बुक वापस रिलीज होगा, तो और अपडेटेड बुक होगा। अभी आपका एग्जाम अगर मान लीजिए रिसेंट में है तो ये अपडेटेड बुक है, बट अगर एग्जाम दो साल बाद है तो आपको अपडेटेड बुक एक ले लेना है, एसजेसी से कहीं अवेल हो जाएगा। ओके, तो अपडेटेड बुक पूरा नीट एंड क्लीन रहेगा। ओके, फिर डीजेबी पे सारा बुद्धि लगाओगे, उसको तीन बार देख के जाना है, थ्री टाइम्स, कैसे भी थ्री टाइम्स होना चाहिए। तो फर्स्ट टाइम पूरा सॉल्व करोगे, वापस बुक में सॉल्व करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। थ्योरी जब आ रहा है तो थ्योरी को पढ़ के उसका पॉइंट्स पहले अपने से सोचो, फिर मिलाओ कि वो मैच हो रहा है कि नहीं हो रहा है, कितना परसेंट मैच हो रहा है वो देखो। ऐसा नहीं होना चाहिए कि थ्योरी पढ़े जा रहे हैं, अपना माइंड को यूज करोगे, क्वेश्चन पढ़ोगे तो माइंड को यूज करके आंसर निकालोगे, फिर थ्योरी भी पढ़ोगे तो अपना माइंड से पॉइंट्स निकालोगे, फिर उसको सजाना कैसे एक बार खाली वो नोट्स में देख लोगे, कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट आया क्या जो आपने नहीं सोचा था। तो फर्स्ट टाइम डीजेबी वैसे सॉल्व होगा, सेकेंड टाइम डीजेबी सिर्फ गो थ्रू होगा, वापस क्वेश्चन पढ़ा, हाँ याद आ गया कि ये, ये इसमें ट्रिक था, जैसे मैंने अपना क्लास मटेरियल के लिए बोला ना खाली ट्रिक खोजना है, तो सेकेंड टाइम जब डीजेबी पढ़ोगे तो वापस ट्रिक खोजोगे, अच्छा ये क्वेश्चन इसमें ये नया बात था, ये क्वेश्चन इसमें ये नया बात था, ये क्वेश्चन इसमें ये नया बात था, ये पॉइंट्स मैंने लिखा था, ये एक्स्ट्रा पॉइंट भी था, ठीक। थर्ड टाइम वापस ट्रिक को रिवाइज करोगे, जितना ट्रिक है उसको रिवाइज करोगे। ये थर्ड टाइम शायद आपका एग्जाम डे के पहले ही हो रहा होगा, शायद। थर्ड टाइम रिवीजन कब होगा? Day before exam. Second time revision कब होगा? अ मंथ बिफोर एग्जाम। और फर्स्ट टाइम पूरा डीजेबी सॉल्व कब होगा? During your four month six month study period. तीन लेवल हो गया ना। एक बार मेरे साथ डीजेबी हो चुका आपका, सेकेंड टाइम डीजेबी कब करोगे? एक नया बुक ले लोगे, अपडेटेड बुक, ओके, वो अवेलेबल रहेगा एट नॉमिनल प्राइस, जो भी रहेगा एसजेसी वेबसाइट से ले लेना। उस समय जब एग्जाम दे रहे होंगे उसके ठीक पहले उसका वर्जन जो आएगा वही सेल्फ स्टडी पीरियड में एक बार पूरा डीजेबी खुद से सॉल्व करना है, कैसे जैसे सर सॉल्व करा रहे थे। सेकंड उसमें जो ट्रिक्स था वो सब मार्किंग हो जाना चाहिए। Second time a month before DJB book पूरा पलटोगे और देखोगे कि मेरे को सारा ट्रिक्स याद है कि नहीं, किस क्वेश्चन का क्या नया चीज था और हम क्या सोच पाए थे। थर्ड टाइम सारा ट्रिक्स को वापस गो थ्रू करोगे डे बिफोर एग्जाम, जितना वो पहले भी पढ़ाया था वो सारा को भी गो थ्रू करना जरूरी है। सेल्फ स्टडी में वापस क्या करना है, सर का नोट्स को खाली क्या करना है, जल्दी बोल दो एक बार, रिव्यू करना है, नोट्स लर्न करना है, सम्स को खाली ट्रिक एरिया देखना है, कॉन्सेप्ट प्रैक्टिस वन टू का, कॉन्सेप्ट प्रैक्टिस वन टू का ट्रिक एरिया देखना है, सर का नोट्स याद करना है, बुक का नोट्स मॉडल्स वॉडल्स जो है वो सबको याद करना है। उसको करके आओगे फिर डीजेबी में घुसोगे तो सारा डीजेबी को सॉल्व करना है।
डीजेबी लेटेस्ट बुक लेकर सॉल्व करना है, ठीक है। सॉल्व हो जाने के बाद डीजेबी में सॉल्व करते वक्त आपको पता चलेगा क्या आप कर पाए थे, क्या नहीं कर पाए, क्या एक्स्ट्रा आया, उसका राइटिंग पैटर्न वगैरह सब सेट करके फिर डीजेबी को छोड़ोगे। अब मंथ बिफोर डीजेबी वापस उठाओगे और सारा क्वेश्चन को पढ़ पढ़ के देखोगे इसका ट्रिक क्या था, इसका ट्रिक क्या था, क्या मेरे से छूटा था, क्या मेरे से नहीं हुआ था, क्या मैं कर पाया था, उसको रिव्यू करोगे। और फिर वापस डे बिफोर जब आ जाएगा तो डीजेबी बुक का सारा वापस हर एक क्वेश्चन को पलटते पलटते हुए, सारा पेज फ्लिप करते हुए आगे बढ़ते चले जाओगे। और जो क्लास का नोट्स था उसी को बहुत अच्छे से, जो याद करने बोला था उसको और अच्छे से याद करके जाओगे। सारा नोट्स याद होगा, मॉडल याद होगा, और फिर डीजेबी का सारा क्वेश्चन का ट्रिक्स याद होगा। हर क्वेश्चन आपको एग्जाम में पढ़ा हुआ ही लगेगा, आपको लगेगा अच्छा ये वाला पार्ट है यहाँ पे पढ़ा था, पार्ट भी यहाँ पढ़ा था, मिक्स होके भी आएगा तो भी डर नहीं लगेगा। And rest is all, the three hours is all in the hands of God कि उस समय प्रेजेंस ऑफ माइंड कितना है, एनवायरनमेंट कैसा है, ठीक है, हेल्थ कैसा है, वो सब चीज को मैनेज करोगे तो मार्क्स अच्छा ही आएगा। Okay, so I wish you all the best, and by this everything is complete from my side. And I will just say keep update yourself updated with all uh, videos that we keep uploading on our YouTube channel, our Facebook page. जैसे ही SCM का कुछ भी आए, keep yourself updated और get in touch with the Telegram group also. उसमें मैं जनरली बोल देता हूँ अपनी टीम को कि जो भी कर रेलिवेंट वीडियो हो वो उनके टेलीग्राम ग्रुप में भी अपडेट कर दिया जाए। तो जस्ट अपडेटेड रहिएगा पूरा चारों तरफ से, कुछ भी नया आ रहा होगा तो खबर मिल जाएगा। और बस यही ध्यान रखिएगा कि जस्ट नेक्स्ट अब आपको स्टेप यही लेना है कि जिस लास्ट सिक्स मंथ्स में सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, डीजेबी बुक एक नया अवेल करके वो अपडेटेड होगा, उसको अवेल करके पढ़ाई चालू कर लेना है। आईसीआई मैट तो सब ले लिया ना। डीजेबी बुक का खासियत क्या है कि ICAI MAT, RTP, MTP, suggested answer all are up to date. तो आपको 10 रिसोर्स पे डिपेंड नहीं होना, और ऊपर से जो कॉमन क्वेश्चंस है वो सब भी हटा दिए गए, तो सारे यूनिक क्वेश्चंस है। आज अभी जो डीजेबी आपने किया उसमें 161, 4, 165 और ये 10, 175 क्वेश्चंस का बुक है ये RTP लेकर, ये मई 20 का आज तक 175 क्वेश्चन है, ठीक है। तो 175 में भी दो क्वेश्चन एकदम सेम में निकल गया 9 10, तो 173 मान लीजिए। तो 173 क्वेश्चंस आज तक आपने सॉल्व किया है। अब जब तक आप एग्जाम देने लगेंगे तो हो सकता है 10-20 और ऐड हो जाए, आई डोंट नो, हो सकता है इतना ही रह जाए, आई डोंट नो. कम तो नहीं होगा कोई तरह से, बढ़े नहीं, हम बस यही कल्पना करेंगे नया नया क्वेश्चंस बहुत ज्यादा ना आ जाए। ओके, तो यही अप्रोच है आपको आगे का तैयारी करने का। फाइन, चलिए, थैंक यू.